अब्सt thirtyister और मिला भाव sam-सक्राणारAd "' क्या कारण है और क्या जाना चाहिए इतना बढ़ा मिला you know धुमडम से क्यों लगते सच्छा है कि यहां मिला बहुत प्रसिद है एहां चुकिस उसारे में लाके दुकान दारा त्यूर्ट है बाबाई यह भी मैं सुनाओ कि इस मंदिल में बीना लगन का भी साधी हो जाता है तो एसा क्यों होता है ऐसा है नम्सकार्डोस्तो आद मैं आए हूं सौनपुल मेला में है और रहा ओन्वार से कि यह और जानांगे чтобы मेला क्यों लगता है और ये जू हर्यारीर के सबसे बार मेला सब्सक्राइब कि स्रीबाबा हरी हर नाथ का मंदिर है और यहां मेला जो है कि सदियों से लगता आ है यहां बाबा हरी और हर का मंदिर है जो बहुत परसंद है और यहां लोग जनव यग्योपवित मुंडण विवा पूजन आधिस आरे उत्सवर होते रहते हैं यहां प्रतिवस प्रतिदिन लोग अपनी मननत पुरा करने के लिए आते हैं बाबा हरियरनाथ की इतनी महिमा है कि सरदा से सरदालू अगर आरादना करता है तो भगवान उसकी मनकामना आउस्थ पुरी करते हैं इसमें तनिक भी संदे नहीं है यह मेला जो इतना भव्य लगता है इसके क्या कारण है क्या रहा से लोग सतरा का बस्त ऊणी होता है और यह सग्रमी का अवश्त होता है बच्चे का खिलोना है सरकार सहे और ठीटर लगता है और सरकार द्वारा बहुत सुब्यवस्थित धंक से ब्यवस्था की जाती है और इसिया के लोग यहां आते हैं पहले पसु का मेला लगता था है पसु के परसिद्धी थी इसिया मेला जो है यह पसु के नाम से परसिद्ध था लेकिन अब जो है पसु का मेला लखबक पजार मने जानवरों का बनार है वह सारे परनाएं पर लगते आएहां परनाव प्रहाज भी विंगता था बहुत दा ओकवाली यह दू रहुत है लिगता है नेन अटरा सुना भगताछं वह में चवत आैं cu रखित कौना अे बिर्छ और यह यह शोिछ संमाने है इस वर्स सताइस नवंबर सब्सक्राइब कर दिया जाता है कि 32 दिनों तक या 30 दिनों तक मेला जो है सुचारू ढंग से सरकार के द्वारा ब्यवस्था के द्वारा चलेगा और ब्यवस्था सरकार द्वारा दी जाएगे या इनकी महिमा इतनी अपरमपार है कि दूर दराज से भारत के कुने कुने से लोग बाबा हरियरनाथ के जल अविसेख करने के लिए आते हैं और पुर्णिमा के दिन कार्थिक पुर्णिमा जो है 27 नमबर के पड़ता है लोग गंगा अस्नान कर भावारियरनाथ का जलाविसेख करते हैं लाको लाक की संक्या में लोग भावा के अरपन करते हैं और इतनी भीर हो जाती है कि पंक्तिबत होने के बावजूत भी जो है लो लोग मेला भरमन करते हैं और अपनी जो आउस्चता है अपने सामर्थ के अनुषार जारे कप्रा बच्चे के खिलाओना घोरा बजार बकडी बजार पुत्ता बजार लोहा बजार एस सब भरमन करते हैं गुमने में तो समसम दिन भर में भी पूरा मेला नहीं घुम बीर तो बहुत जादा लगता है एक दिन में आप नहीं घुम पाएंगे अच्छे बाबा जो लोग दूर से आते हैं वो लोग चाहें आराने के लिए तो कहां पर रहेंगे जरूर यहां मंदिर में भी ठाहरते हैं बहुत सा धर्मसाला मंदिर के आसपास है और आवासिया अस्थान भी है जो किराय लेकर भी रह सकते हैं धर्मसाला मंदिर में बना हुआ है बाबारियनात में यहां भी लोग रहते हैं और उसके आसपास जो है बहुत से धर्मसाला है लोग वहां रता हैं मने चारों तरफ लोग गाउं के घर के दरवाजे पर भी राज मान होते है यहां किसी प्रकार का आगन्तु को दिकत नहीं दी जाती है। हमारे दरवाजे पर उनके दरवाजे पर गाउं के जितने भी दरवाजे सब भरे हुए रहते हैं। अगर असुविदा है तो उनको जो है सुविदा दी जाती है यह नहीं है कि सुविदा नहीं दी जाएगे गाउं ग्रामिनों के द्वारा सुविदा दी जाती है किसी प्रकार का दिकत नहीं होता है लोग जहां चाहें रह सकते हैं सोझ सकते हैं और यहां रहने के लिए कोई पूरा होता है इनकी गरिमा जो है बहुत है लोग जो है से मन्नत मांगते हैं जिसको जो आर्जू है अपनी आर्जु भगवान से निवेदन करते हैं और उनकी मन्नत पूरि होती है तो लोग मुंदन जग्यो पविद पूजा सब करने यहां आते हैं याँ अगर पर्त्यक्ष शबूत देते हैं तो उनकी साधी हो जाती है यहां से अगर बोलों साधी करके जाएंगे तो कोई पर्मान में मिलेगा कि अगर उसके मंदिर के अनुसार आपका साथ सही पाया जाएगा तब साधी ओगी अधार कार होना चाहिए व्यस्क होना चाहिए गवाह होना चाहिए एक बार प्रमुक्ष्टा जो है बाबा हरी और हर की जो है व्हारति में या 20 में कहीं भी नहीं है एक वरा आप तो रहा के दिखा देजिए मंदिल की प्छे साइड मों बैट है यहाँ पर प्रेसे लोग साध्य योदिया या फिर अपना काथा हो ता पूजा लोग करा रहे हैं अब देख रहे हैं लोग कराते हैं यहां पर बैट कि हैं पर्मुक्ता प्रधान्ता हरी और हर का है और मंदिर आज पास में लक्ष्टी जेश्ट का मंदिर लेकिन प्रमुक्ता विश्ट माता जो है हरी और हरका नाराइनी नद्याव में यहां पर भगवान श्री कृष्ण ने द्वापर में ग्रा को मार कर गज को उधार किये थे इसलिए फोटो तो आप लोग देखे होंगे जिसमें एक हाती का घड़ियाल पर पकर था तो यहीं कहानी से श्टार्ट नाराइनी नदी में झो है से भगवान श्री कृष्ण ने ग्रा को मार कर गज को उधार किये थे मठील पर तो आप हला कर खारी में चलेगा抵न निधकल तो भागवान से पुकारा हे गोबिंदराको सरन अब तो जीवन हारे नीरपीयन हेतु गयो सिंदु के किनारे सिंद बीच पसत करा धरी मुही पछारे चार पहरे युद्ध भयो तो नाक कान डूबन लगे कृष्न को पुकारे हे गोबिंदराको सरन अब तो जीवन हारे तो भगवान आर्दनात से जब हाती ने भगवान स्रेकृष्न को पुकारा तो भगवान नंगे पावाकर ग्राह को मारकर घज का उधार किये और इस तरह कौन हारा घाट पुर्णी के नाम से प्रसिद्ध है और यहां नराइनी नदी में घरियाल का वास नहीं होता है वह भगवान के द्वारा ही जो है स्वेसरा अपने जा हुआ है कि यहां निवास करोगे अंध्य हो जाओगे ऐसा बता पुरानों में बढ़नी था है इसा बाबा अगर मेरे दर्सक आप से आके मिलना चाहें तो कैसे मिलेंगे यहां दे रहे हैं तो आप से और को मिलना चाहे वीडियोरी देखके तो कैसे मिलेंगे कि वी कि में बाबा को पर्मीशन ते साथ आप लोग कर लोग कर आते हैं यहां का विडियो के दे का हेल्फ करेंगे और हम लोग का काफी हैं वीडियो बनाने में और 27 नौंबर को मिला यहां लाएगा 27 नौंबर से एक महिना दो दिन यहां मेला रहता है तो आगे जो भी अपडेट होगा आप लोग का हम लोग देते रहेंगे यह बाबा है हरियरनात मंदिल के और यह वीडियो आप लोग कैसा लागा आप लोग कमेंट करके जरूर बताइएगा और यह वीडियो देखना के लिए बहुत बहुत धन्यवाद